Hello traders, welcome back to my channel. चलो देख लेते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी में क्या व्यूज बन रहे हैं और कल कौन से स्टॉक्स हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो कि निफ्टी का चार्ट लगा हुआ है और ये डेली टाइम फ्रेम का चार्ट है। निफ्टी अपने बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल पे आ चुका है, यहाँ पर से अभी रिजेक्शन ले रहा है। कौन सा लेवल है, किस तरीके से निकाला और किस तरीके से ट्रेड करने वाले, वो सारी बातें यहाँ पर क्लियर करने वाला हूँ। और निफ्टी जैसे कि हमने बोला कि इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस पर है, वहां पर से रिजेक्शन ले रहा है। इसका उल्टा बैंक निफ्टी ने अपने एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट कर दिया है और हो सकता है कि बैंक निफ्टी में इस आगे आने वाले वीक में हमें एक नया ऑल टाइम हाई देखने को मिले। तो ऑब्वियसली ये analysis बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसी वजह से स्किप मत कीजिएगा। अभी सिंपल आप यहाँ पर देख सकते हो कि निफ्टी का चार्ट लगा हुआ है और सिंपल हमने यहाँ पर क्या डिस्कशन किया था कि ये अपना ऑल टाइम हाई है निफ्टी का। यहाँ पर से मार्केट ने एक हम कह सकते हैं कि प्रॉफिट बुकिंग दिखाया, एक डाउनफॉल दिखाया। उसी के दौरान अगर आप यहाँ पर देखोगे, यहाँ पर हमने last impulse move down side में देखा था, उसको हमने यहाँ पर फिबोनाची एक्सटेंशन के थ्रू मार्क किया था, क्योंकि जब भी ये स्विंग हाई यहाँ पर से ब्रेकआउट करेगा, हमें अपसाइड के तो इंपॉर्टेंट प्रॉफिट बुकिंग के लेवल्स अगर फाइंड करने होंगे तो हमें सिंपल इस वाले स्विंग हाई से लेके स्विंग लो तक हमें फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लगाना है और 1.272 और ये 1.618 हमारे लिए इंपॉर्टेंट प्रॉफिट बुकिंग के लेवल्स होने वाले हैं। ये हमने यहाँ पर डिस्कस किया था। अगर आप 1.272 देखोगे तो प्राइस ने इसका ब्रेकआउट तो कर दिया, बट प्राइस ने यहाँ पर दो बार सपोर्ट लिया, रीटेस्ट किया, देन यहाँ पर से मार्केट बढ़ा। और अगर आप यहाँ पर देख रहे हो तो अभी मार्केट 1.618 के प्रॉफिट बुकिंग के लेवल पे यहाँ पर रिजेक्शन ले रहा है और यहाँ पर से हमें थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग दिख रही है और प्राइस अभी यहाँ पर हम कह सकते हैं कि कंसोलिडेट कर रहा है। अभी इसी के बीच में हमें किस तरीके से ट्रेड करना चाहिए, तो अगर मैं यहाँ पर से सीधा सीधा 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलूंगा तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि 1.618 से प्राइस को रिजेक्शन मिला, मार्केट गिरा और प्राइस अभी दो लेवल्स के बीच में फंसा हुआ है। अभी सबसे पहला लेवल ये एक इंपॉर्टेंट मार्केट प्रोफाइल का भी लेवल है और यहाँ पर अभी ये स्ट्रक्चरल लेवल भी बन चुका है। सबसे पहले जब मार्केट फर्स्ट टाइम यहाँ पर हम कह सकते हैं कि अप्रोच कर रहा था, तभी मैंने आपको बोला था कि एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस होने वाला है। ये एक यहाँ पर ईयरली मार्केट प्रोफाइल का लेवल है। मार्केट यहाँ पर लगभग तीन बार गिरा है और ये लेवल अभी यहाँ पर इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। तो अगर प्राइस इस लेवल का ब्रेकआउट कर देता है, देन एंड देन ओनली हम यहाँ पर से लॉन्ग के ट्रेड्स लेने वाले, कोई भी पुल बैक देखकर डायरेक्टली हमारा टारगेट होगा ये 1.618 का लेवल, जिसका लेवल है 18,400। अभी शॉर्ट कब करना है, डाउन साइड में हमारे लिए हायर प्रोबेबिलिटी शॉर्टिंग के ट्रेड्स बनेंगे जब ये स्ट्रक्चरल सपोर्ट ब्रेकआउट होगा। आप यहाँ पर देख सकते हो इस वाले स्ट्रक्चरल सपोर्ट का जब ब्रेकडाउन होगा तब हमारे लिए हायर प्रोबेबिलिटी शॉर्ट के ट्रेड्स एक्टिव हो जाएंगे। आप देख सकते हो कि प्राइस टाइम टू टाइम यहाँ पर इस वाले लेवल को रिस्पेक्ट कर रहा है, यहाँ पर सपोर्ट ले रहा है। और अगर आपको इंट्राडे के ट्रेड्स लेने, ऑब्वियसली मार्केट यहाँ से यहाँ तक तो कल डायरेक्टली आने नहीं वाला, उसके बीच में अगर हमें यहाँ पर ट्रेड करना होगा तो हमें सिंपल फाइव मिनट टाइम फ्रेम में यहाँ पर से आ जाना है और फिबोनाची का टूल लगाना है। ये थोड़ा सा ड्राइंग्स यहाँ पर से मैं हटा देता हूँ। हमें क्या करना है, फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल लेना है और पूरा एकदम यहाँ पर बॉटम से लेके टॉप तक लगा देना है। और ये जो 0.382 0.5 है, ये हमारे लिए trading अपॉर्चुनिटीज अभी क्रिएट करने वाले। अभी अगर प्राइस कल 0.382 का ब्रेकडाउन यहाँ पर से कर देता है तो ऑब्वियसली इस लेवल के नीचे हम बहुत ही अच्छे शॉर्टिंग के ट्रेड्स ले सकते हैं। नेक्स्ट टारगेट होगा हमारा 0.5 0.5 भी देख सकते हो कि आप स्ट्रक्चर के साथ कोइंसाइड कर रहा है। अगर प्राइस ये भी लेवल का ब्रेकडाउन कर रहा है तो इसके नीचे भी हम शॉर्टिंग के ट्रेड्स ले सकते हैं। और अगर आप ये 0.618 का भी अगर आप लेवल देखोगे तो अगर प्राइस इस लेवल पे सपोर्ट लेगा, बाउंस करेगा तो अलग बात है, बट अगर प्राइस इस लेवल का ब्रेकडाउन कर रहा है ना तो ऑब्वियसली डायरेक्टली हमारा ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट हमें यहाँ पर दिखने वाला है, जिसका लेवल है 18,220 का लेवल। तो कुछ इस तरीके से हम यहाँ पर शॉर्ट के ट्रेड लेने वाले और लॉन्ग किस तरीके से करना है ऑलरेडी आपको यहाँ पर बता दिया है। अभी यहाँ पर से बैंक निफ्टी के चार्ट के ऊपर चलते सबसे पहले हम यहाँ पर डेली चार्ट में चलने वाले हैं और जिस तरीके से हमने बात की हुई थी बैंक निफ्टी लगभग अपने ऑल टाइम हाई को हिट करने को आ रहा है। ये स्विंग हाई बैंक निफ्टी का ऑल टाइम हाई है और प्राइस अभी यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। और इसी लेवल को थोड़ा सा अगर हम पास से देखेंगे, अगर हम यहाँ पर से थोड़ा सा वन आवर के टाइम फ्रेम में चलेंगे तो हमें यहाँ पर से बहुत ही अच्छे लेवल्स मिलने वाले। प्राइस ने अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर एक पुल बैक लगाया था, तो इसी को मैं प्रॉफिट बुकिंग के लेवल्स फाइंड करने के लिए यूज करने वाला हूँ। इसी लेवल को मैं यहाँ पर फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लगाने वाला हूँ, पूरा एकदम टॉप से लेके बॉटम तक। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि इस वाले स्विंग हाई का भी प्राइस ने यहाँ पर ब्रेकआउट कर दिया और अच्छे से पॉजिटिव में अभी ट्रेड कर रहा है। और एक लेवल है, थोड़ा सा यहाँ पर से मैं 15 मिनट टाइम फ्रेम में आना चाहूंगा और ये लास्ट जो यहाँ पर पुल बैक लगा है इसको भी मैं फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लगाना चाहूंगा, क्योंकि ये लेवल्स यहाँ पर बहुत ही अच्छे से काम कर रहे हैं। अभी शॉर्ट कब करना है और लॉन्ग कब करना है, दोनों भी चीजें आपको यहाँ पर क्लियर करने वाला हूँ। सबसे पहले ये लेवल्स आपके लिए मार्क कर देता हूँ। तो ये प्रीवियस स्विंग हाई का जोन हो गया। अगर ये जोन का ब्रेकडाउन करता है तो ऑब्वियसली हम यहाँ पर से शॉर्टिंग के ट्रेड्स लेने वाले, क्योंकि ये जो यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ है ये फेक ब्रेकआउट हो जाएगा और प्राइस यहाँ पर से बहुत ही अच्छे से नीचे गिर सकती है। इसी वजह से इस लेवल के नीचे हम शॉर्ट करने वाले और लॉन्ग कब करेंगे। आप सिंपली देख सकते हो कि यहाँ पर ये 1.272 का लेवल अभी रेजिस्टेंस का काम कर रहा है, बट कल अगर प्राइस इस लेवल का ब्रेकआउट कर देती है तो इस लेवल के ऊपर मैं कोई भी लॉन्ग के ट्रेड्स लेना चाहूंगा। और अगर आप ऊपर देखोगे तो ये 1.272 का लेवल और ये 1.618 का लेवल हमारे लिए यहाँ पर फिबोनाची क्लस्टर जोन क्रिएट कर रहे हैं, इसी वजह से ये हमारे लिए टारगेट होने वाला है। तो इसी वजह से सिंपल अगर 1.272 ब्रेकआउट हो जाता है तो कोई भी पुल बैक देखकर हम यहाँ पर से लॉन्ग के trading अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं। ये हमारे लिए क्लस्टर जोन हमारे लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करने वाला है। यहाँ तक प्राइस इजीली जा सकता है, फिर यहाँ पर से हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। बट अगर ये भी लेवल यहाँ पर से ब्रेकआउट हो रहा है ना तो डायरेक्टली ऑल टाइम हाई का रेजिस्टेंस जो है 44,150 का लेवल यहाँ तक मार्केट जा सकता है। फिर यहाँ पर से ये ब्रेकआउट करेगा या फिर से यहाँ पर से हमें कोई प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है, वो आगे की बात होगा। बट अगर ये 1.6 वन एट एंड 1.272 का लेवल ब्रेकआउट हो रहा है तो ऑब्वियसली मार्केट एक नया ऑल टाइम हाई यहाँ पर हिट कर सकता है। तो यही पूरा पूरा analysis होने वाला है निफ्टी और बैंक निफ्टी का। अभी यहाँ पर थोड़ा सा स्टॉक्स के बारे में बात कर लेते। एक ही स्टॉक है जो कि हम बहुत दिनों से यहाँ पर डिस्कस कर ले, स्टॉक का नाम है कोटक बैंक। कोटक बैंक अगर आप यहाँ पर देखोगे तो अपने इंपॉर्टेंट हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस पे आ चुका है और यहीं पर कंसोलिडेट कर रहा है। अभी जैसे मैंने आपको बताया, अगर बैंक निफ्टी में भी वो 1.272 वाला ब्रेकआउट देखने को मिल जाता है तो ऑब्वियसली कोटक बैंक भी यहाँ पर से ब्रेकआउट दे देगा और कोटक बैंक में भी हमारे लिए बहुत ही अच्छा लॉन्ग का ट्रेड बनेगा। बट अगर बैंक निफ्टी में फेक ब्रेकडाउन होता है, वो प्रीवियस स्विंग हाई का अगर ब्रेकडाउन होता है तो ऑब्वियसली यहाँ पर से हमें एक कोटक बैंक में भी डाउनफॉल देखने को मिल सकता है। प्राइस यहाँ पर बहुत ही अच्छे से कंसोलिडेट कर रहा है। अगर हम, हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में आएंगे तो प्राइस यहाँ पर kind of ascending triangle pattern बना रहा है। अब ये ट्रायंगल पैटर्न जिस भी डायरेक्शन में ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन करेगा उस डायरेक्शन में मैं ट्रेड करने का सोचने वाला हूँ और वही मेरा यहाँ पर trading प्लान होने वाला है। तो होप आपको ये पूरा analysis समझ में आ गया होगा, पसंद आ गया होगा। अगर analysis पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ trading के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.